दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे income tax department new requirement 2023 online form fill up के बारे में। तो दोस्तों, वीडियो को ध्यान से देखिएगा। वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में जो वैकेंसी निकली है उसके अंतर्गत किस तरीके से अपना ऑनलाइन फॉर्म घर बैठे आसानी से भर सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं income tax department sport quota requirement. तो यहाँ पर अगर आप स्पोर्ट पर्सन हैं तो आपके लिए बहुत ही शानदार वैकेंसी है। दसवीं पास है या ग्रेजुएशन पास है तो आपके लिए यहाँ पर वैकेंसी है। आपने स्कूल लेवल या इंटरनेशनल या नेशनल लेवल में कोई भी आपके पास में सर्टिफिकेट है खेल का तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो आयकर विभाग गुजरात के अंतर्गत ये वैकेंसीज है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको फॉर्म भरने से पहले इसकी जो डिटेल्स है, कौन-कौन सी वैकेंसी है और एज लिमिट क्या है, उसकी सारी डिटेल्स बताऊंगा। उसके बाद में फॉर्म फिल करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं requirement of meritorious sports person in the income tax department Gujarat sport quota requirement 2023-24। तो यहाँ पर दोस्तों इंडियन सिटीजन के लिए है ये वैकेंसीज। अगर आप ऑल इंडिया से हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो पोस्ट की बात करें, इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स की दो पोस्ट है और टैक्स असिस्टेंट की 26 पोस्ट, मल्टीटास्किंग स्टाफ की 31 पोस्ट। यहाँ पर इसका जो सैलरी की बात करें तो यहाँ पर सैलरी भी आप देख सकते हैं, बहुत ही शानदार वैकेंसीज है। यहाँ पर आपकी एलिजिबिलिटी कंडीशन की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों आप इंडिया में आप इंडियन सिटीजन हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपकी जो क्वालिफिकेशन है एक आठ दो हज़ार तेईस को आपके पास में कम्प्लीटली होना चाहिए। यहाँ पर आपकी age limit for inspector of income tax की जो एज लिमिट है 18 से 30 साल के अंदर में होना चाहिए, जिसका डेट ऑफ बर्थ दो आठ तिरानवे से एक आठ दो हज़ार पाँच के बीच में है, तो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर टैक्स असिस्टेंट और मल्टीटास्किंग स्टाफ, इसकी एज लिमिट है 18 से 27 साल के अंदर में, ये एज के अंदर में आते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। एज रिलैक्सेशन मिलेगा। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपकी क्वालिफिकेशन आपको इनकम टैक्स इंस्पेक्टर के लिए बैचलर डिग्री होना चाहिए पास, और फॉर टैक्स असिस्टेंट के लिए भी बैचलर डिग्री मांगा है। और यहाँ पर हैविंग डाटा एंट्री ऑपरेटर की जो पोस्ट है उसके लिए यहाँ पर आपको टाइपिंग स्पीड आना चाहिए। और मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए मैट्रिकुलेशन टेंथ क्लास पास होना ज़रूरी है। अगर आप दसवीं पास है तो इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको स्पोर्ट्स एलिजिबिलिटी, तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो कंट्री, आपने जो कंट्री लेवल में खेला है या नेशनल लेवल या इंटरनेशनल लेवल या फिर गेम स्पोर्ट्स या इसके अंतर्गत में है तो आप भर सकते हैं। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर अगर आप स्कूल में भी आपने यहाँ पर देख सकते हैं स्कूल स्कूल लेवल या नेशनल या स्पोर्ट्स गेम्स या फिर ऑल इंडिया स्कूल गेम्स। अगर इसके अंतर्गत आपके पास में कोई भी प्रमाण पत्र है, आपने खेला है कोई सा गेम, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपका जो इंटरनेशनल के लिए फॉर्म एक भराएगा, नेशनल लेवल की खेला है तो फॉर्म टू और inter university tournament form three, national sports games school level fourth और यहाँ पर फिजिकल इसके लिए फॉर्म फिफ्टी भराएगा, फॉर्म फाइव भराएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो लिस्ट ऑफ गेम्स यहाँ पर आप देख सकते हैं, athletics, badminton, basketball, cricket, football, यहाँ पर ये इतने प्रकार के गेम हैं। अगर आप इनमें में खेले हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको फॉर्म फिल करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर इसकी ये ऑफिशियल साइट पर आना है, आयकर विभाग गुजरात की। तो दोस्तों आपको फॉर्म भरने की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से आप अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर link for online application income tax department, इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर दोस्तों ओटीपी वेरिफिकेशन, तो यहाँ पर आपको अपनी एक वैलिड ईमेल आईडी डालना है और गेट ओटीपी पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर दोस्तों आपकी जो ईमेल आईडी डाला है उस पर एक वन टाइम ओटीपी गया होगा, ओटीपी को यहाँ पर डाल के वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपका जो फॉर्म है ओपन हो जाएगा। दोस्तों फॉर्म भरने से पहले अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करें और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो यहाँ पर दोस्तों आपको पद के लिए आवेदन किया, तो यहाँ पर आप ग्रेजुएशन है तो यहाँ पर आप तीनों पोस्ट के लिए एलिजिबल रहेंगे। यहाँ पर इंस्पेक्टर या टैक्स असिस्टेंट और यहाँ पर मल्टीटास्किंग, अगर आप दसवीं पास है तो ओनली इस पर टिक कर सकते हैं दसवीं लेवल पर, और अगर आप ग्रेजुएशन है तो तीनों पोस्ट के लिए एलिजिबल रहेंगे, तो आप मल्टीपल पोस्ट भी सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में पद के लिए पहली प्राथमिकता, अगर आप तीनों पद के लिए करते हैं अप्लाई तो यहाँ पर आपको इंस्पेक्टर पहले चाहिए या फिर टैक्स असिस्टेंट या फिर मल्टीटास्किंग स्टाफ या फिर लागू नहीं। मान लीजिए आपको कोई एक ही चाहिए तो ये सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे पहला इंस्पेक्टर चाहिए, दूसरे में ये चाहिए मल्टीटास्किंग और तीसरे में ये। अगर तीसरी नहीं चाहिए तो लागू नहीं, इस पर भी टिक कर सकते हैं। तो ये अपने अकॉर्डिंग आपको प्रेफरेंस दे देना है। उसके बाद में यहाँ पर व्यक्तिगत जानकारी, यहाँ पर दोस्तों आवेदक का पूरा नाम, तो यहाँ पर आपको मैं एक लाइव डेमो फॉर्म फिल करके दिखा रहा हूँ। इस तरीके से आपको अपना फॉर्म भरना है। तो यहाँ पर आपको फर्स्ट नेम डालना है, यहाँ पर मिडिल नेम है तो डाल सकते हैं, यहाँ पर आपको लास्ट नेम डाल देना है। तो बर्थ इस कैलेंडर पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आपको अपनी सबसे पहले ईयर सेलेक्ट करेंगे, फिर मंथ और यहाँ पर डे।
तो अपनी फुल डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में आयु का प्रमाण पत्र, यहाँ पर दोस्तों आप अपना आयु का प्रमाण पत्र 200 केबी के अंदर में आप यहाँ पर अपलोड कर देना है। आयु प्रमाण पत्र में आप बर्थ सर्टिफिकेट या टेंथ की मार्कशीट अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आप मेल कैंडिडेट है या फीमेल कैंडिडेट सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर अपनी category general, E W S, S C, S T, O B C जो भी कैटेगरी है सेलेक्ट करेंगे। अगर आप एस सी, एस टी ये सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आपको अपना जाति प्रमाण पत्र अपलोड करना पड़ेगा। अगर जनरल से करेंगे तो इसकी आवश्यकता नहीं है। उसके बाद में विभागीय उम्मीदवार, तो यहाँ पर दोस्तों आप इसमें से आप है तो नहीं, तो अगर ये इनमें आते हैं तो ये टिक कर सकते हैं, नहीं आते हैं तो लागू नहीं, इस पर टिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर राष्ट्रीयता, आप भारतीय है, इस पर टिक करेंगे। यहाँ पर आपकी शैक्षणिक योग्यता, तो आप अगर स्नातक है तो स्नातक पर टिक करेंगे। और यहाँ पर अपनी शैक्षणिक योग्यता का प्रमाण पत्र, अपनी अंतिम मार्कशीट यहाँ पर 200 के बी फाइल साइज रहेगा, इसके अंदर में आपको अपलोड कर देना है। यहाँ पर चॉइस फाइल पर क्लिक करके। उसके बाद में खेल संबंधित जानकारी, तो यहाँ पर दोस्तों आपको खेल आयोजन, तो यहाँ पर आप इस लिस्ट में से आपने कौन सा खेल खेला है, क्रिकेट, फुटबॉल, बास्केटबॉल, वॉलीबॉल, जो भी इस लिस्ट में से आपने खेला हो वो यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों कृपया उपरोक्त प्रश्न के उत्तर के लिए अनुसार प्रमाण पत्र अपलोड करें। तो यहाँ पर आपको बेसिकली आपने स्कूल लेवल या नेशनल, इंटरनेशनल या ऑल इंडिया लेवल पर कोई भी गेम खेला है तो उसका प्रमाण पत्र तो मिलता ही है। तो वो यहाँ पर आपको जो भी आपके पास में है वो यहाँ पर चॉइस फाइल पर क्लिक करके अपलोड करेंगे। यहाँ पर सर्व, यहाँ पर श्रेष्ठ प्रदर्शन का विवरण, तो यहाँ पर दोस्तों आपने जो भी गेम खेला है उसका आपको यहाँ पर श्रेष्ठ प्रदर्शन क्या रहा वो इसके डिटेल्स यहाँ पर दे देना है। उसके बाद में सर्वोच्च प्रदर्शन में जीते पदक स्वर्ण, रजत, कांस्य प्रतिभागिता प्रमाण पत्र, आपने स्वर्ण गोल्ड जीता है या फिर रजत, सिल्वर या कांस्य या फिर प्रतिभागी प्रमाण पत्र है आपके पास में, तो बेसिकली आपको प्रमाण पत्र तो सभी को मिलता ही है, तो ये अपने अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर टिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर उसका कृपया उपरोक्त प्रश्न ख के उत्तर के अनुसार प्रमाण पत्र अपलोड करें। तो आपके पास में जो भी हो स्वर्ण, रजत, कांस्य या प्रमाण पत्र, वो यहाँ पर चॉइस फाइल पर क्लिक करके अपलोड कर देना है। उसके बाद में कृपया अंतर्राष्ट्रीय खेल आयोजन का विवरण दें, यदि कोई नहीं तो खाली छोड़ दें। अगर आपके पास में है ये तो आप इसमें विवरण दे सकते हैं, नहीं तो इसे खाली छोड़ देना है। यहाँ पर भी कृपया राष्ट्रीय खेल आयोजक का विवरण दें, अगर राष्ट्रीय लेवल में है तो यहाँ पर दे सकते हैं, नहीं तो इसे भी खाली छोड़ देना है। और यहाँ पर कृपया विश्वविद्यालय खेल आयोजन का विवरण दें, अगर आपने विश्वविद्यालय लेवल पे किया है तो उसका विवरण दे सकते हैं, नहीं तो इसे भी खाली छोड़ना है। और या यहाँ पर स्कूल लेवल अगर है तो ये भी अपना विवरण दे देना है, नहीं तो यहाँ पर भी आपको खाली छोड़ना है। उसके बाद में शारीरिक दक्षता में राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित अगर ये भी है तो इसकी डिटेल्स देना है, नहीं तो यहाँ पर भी आपको ब्लैंक खाली छोड़ना है।
यहाँ पर दोस्तों अध्ययन प्रदर्शन का विवरण, तो यहाँ पर आपको डिटेल्स दे देना है, अध्ययन प्रदर्शन जो भी आपने किया है उसका। यहाँ पर दोस्तों कृपया उपरोक्त प्रश्न झ के उत्तर के अनुसार प्रमाण पत्र अपलोड करें, तो आपने जो भी लेटेस्ट जो किया है उसका प्रमाण पत्र यहाँ पर आपको अपलोड कर देना है। यहाँ पर खेलों में पिछले छः वर्षों में सर्वोच्च प्रदर्शन का विवरण 2018 से 2023 के बीच में आपने अगर कोई भी खेल का प्रदर्शन दिया है तो उसकी डिटेल्स दे सकते हैं। यहाँ पर लागू है तो यहाँ पर जैसे आपने 2023 में खेला है तो उसकी डिटेल्स यहाँ पर दे सकते हैं। अगर नहीं खेला है तो यहाँ पर दोस्तों आपको एन ए लिख देना है। 2022 में खेला है तो यहाँ पर आपको देना है, नहीं तो इन सब में एन ए लिख देना है। और यहाँ पर दोस्तों जिसमें भी आपने प्रदर्शन किया वो वर्ष यहाँ पर उसकी डिटेल्स दे देना है। उसके बाद में यहाँ पर उसका प्रमाण पत्र अपलोड कर देना है। चॉइस फाइल पर क्लिक करके इनका साइज़ 200 के बी से अंदर में होना चाहिए। यहाँ पर पत्राचार का विवरण, तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपना फुल यहाँ पर मकान नंबर, हाउस नंबर दे देना है। यहाँ पर अपना फुल एड्रेस डाल देना है और यहाँ पर शहर का नाम डाल देना है, कौन सा शहर आपका, यहाँ पर अपना राज्य का नाम डाल देना है। इस तरीके से यहाँ पर अपना एरिया का पिन कोड डाल देना है। और यहाँ पर दोस्तों संपर्क संख्या, यहाँ पर अपना कॉन्टैक्ट नंबर, मोबाइल नंबर डालना है। यहाँ पर अपनी वैलिड ईमेल आईडी आ जाएगी और यहाँ पर आधार नंबर डाल देना है। उसके बाद में यहाँ पर आधार कार्ड की कॉपी आपको चॉइस फाइल पर क्लिक करके अपलोड करना पड़ेगा। यहाँ पर दोस्तों आपको अपना फ़ोटोग्राफ, आपका जो फ़ोटोग्राफ का साइज़ है पचास के बी से कम का होना चाहिए, जेपीजी फॉर्मेट में तो अपलोड हो जाएगा। यहाँ पर अपना हस्ताक्षर, इसका साइज़ भी पचास के बी से कम होना चाहिए। चॉइस फाइल पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर अपलोड कर देंगे। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों इस घोषणा पत्र, इस डब्बे पर आपको टिक कर देना है और यहाँ पर एक बार रिव्यू बिफोर फाइनल सबमिशन, तो आपको यहाँ पर दोस्तों फाइनल सबमिट करने से पहले एक बार प्रीव्यू चेकआउट कर लेना है। अगर आपको लगता है कि सारी डिटेल सही है तो आपको यहाँ पर सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही सबमिट करेंगे तो आपका फाइनली फॉर्म सबमिट हो जाएगा। उसके बाद में आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको कुछ दिन वेट करना है, अपना मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी को चेक करना है या उसकी वेबसाइट पे इसकी मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी तो आपको वेट करना है। अगर आपका मेरिट लिस्ट में नाम आता है तो आपका सिलेक्शन होगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप income tax department sport quota 2023 के लिए अपना ऑनलाइन फॉर्म घर बैठे आसानी से भर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल नोटिफिकेशन ऑल पर सेट रखें जिससे आगे भी आपको इससे रिलेटेड वीडियो मिल सके। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।